नमस्कार। कल भारतीय जनता पार्टी का संकल्प पत्र पब्लिक डोमेन में आया है। bjp ने अपना संकल्प पत्र पेश किया है। दो तीन बातें उसमें बेहद महत्वपूर्ण हैं। मैं एक जो निर्णय है भारतीय जनता पार्टी का कि अगर तीसरी दफा bjp सरकार में चुन करके आती है तो 70 वर्ष से ऊपर की आयु के जितने लोग हैं इस देश में, अमीर, गरीब, मध्यम वर्ग, तमाम लोगों को इंश्योरेंस की सुविधा मिलेगी, मेडिकल इंश्योरेंस का लाभ मिलेगा। अब ये निर्णय क्यों आ रहा है, इससे कितने लोग प्रभावित होंगे? कहा जा रहा है कि पाँच से लगभग छह करोड़ जो आबादी है इससे प्रभावित होगी। भारतीय जनता पार्टी ये सोच रही है कि छह करोड़ इस आबादी को जो अपने उम्र के ऐसे पड़ाव में हैं जो किसी भी परिवार में हो, गरीब परिवार में हो, मध्यम वर्गीय परिवार में हो या अमीर परिवार में हो, वो कहीं ना कहीं खुद को अकेला महसूस कर रहे हैं। और ये जो अकेलापन है उसको कहीं से भी किसी भी प्रकार का कोई भी संबल जब मिलता है तो वो उसकी तरफ आकर्षित होता है। और नरेंद्र मोदी ने ये Masterstroke मार दिया। इस पांच से छह करोड़ की आबादी को अपने तरफ करने के लिए ये उनका Masterstroke है। अच्छा, ये आबादी ऐसी थी जो ये भी विचार कर रही थी कि कौन सही है कौन गलत है, उम्र के ऐसे पड़ाव पर हैं जहां उन्होंने सत्तर बसंत देखे हैं, आजादी के बाद उनका जन्म हुआ है, लेकिन आजादी के बाद के भारत को भी उन्होंने देखा है और खास तौर से जब वो जवान रहे होंगे तब तो उन्होंने जरूर देखा है। नेहरू के भी दौर को देखा होगा, इंदिरा के भी दौर को देखा होगा, बाकी और प्रधानमंत्री के कार्यकाल को भी देखा होगा। तो ये जो इंस्टीट्यूशनल एक जो क्राइसिस हो रही है, हर जगह झूठ का बोलबाला है, आप देख रहे हैं। अब ऐसी परिस्थिति में प्रधानमंत्री का ये निर्णय कि इस आयु वर्ग को कैसे अपने पक्ष में किया जाए, दो महत्वपूर्ण कारण। एक तो मेडिकल इंश्योरेंस की जो कंपनियां हैं वो साठ वर्ष के ऊपर के आयु वालों का एक प्रकार से इंश्योरेंस करते ही नहीं, सत्तर वर्ष वालों का तो बिल्कुल नहीं करते हैं।
तो ये जो कंपनी है वो जब सत्तर वर्ष के लोगों के लिए आसरा बनने का या उनको कोई संबल देने का उनके पास कोई प्लान नहीं है और वो इसमें यकीन नहीं करते हैं, इसका मतलब है कि मेडिकल इंश्योरेंस जो है वो एक व्यापार है, शुद्ध व्यापार है। अब उसको ये कहा जाता है कि मेडिकल इंश्योरेंस से आपका भला होता है, आपका भला होता है, लेकिन ये इंश्योरेंस के पास एक प्रकार से जग विदित आंकड़ा है कि जितने लोगों का वो इंश्योरेंस करते हैं उसमें से कितने परसेंटेज जो हैं उस इंश्योरेंस का लाभ ले पाते हैं। हाल के दिनों में जब ये आंकड़ा बढ़ा तो मेडिकल इंश्योरेंस कंपनियाँ जो हैं वो कैविएट लगाने लगी, ये बीमारी होगी तो हम नहीं देंगे, इतने दिनों से होगी तो हम नहीं देंगे, हिस्ट्री आपकी ऐसी रहेगी तो हम नहीं देंगे। बहुत सारे if and buts उसमें लगाए गए। प्रधानमंत्री को यही चीज भा गया और उनको लगा कि चूँकि प्राइवेट कंपनियाँ इस तरह से लोगों को मदद नहीं करती है, जो आबादी सबसे ज्यादा आर्थिक मदद की आवश्यकता जिस आबादी को महसूस होती है उम्र के इस पड़ाव में, वो है सत्तर वर्षीय आबादी, साठ वर्ष की आबादी। लॉन्जिविटी भी बढ़ रही है हमारे यहाँ। हमारे यहाँ जो एवरेज आयु है वो भी सत्तर के आसपास हो गई है, सिक्सटी एट सेवेंटी ईयर्स की हमारी एवरेज आयु हो गई है। इसीलिए प्रधानमंत्री ने ये सोचा कि अगर सत्तर वर्षीय पॉपुलेशन को हमने साध लिया तो छह करोड़ पॉपुलेशन को हम साध लेंगे, और इसलिए प्रधानमंत्री का ये Masterstroke है। अब देखना यह है कि इस मेडिकल इंश्योरेंस के दांव से bjp को कितना लाभ मिलता है। युवा वर्ग को लुभाने के लिए उनके पास स्टार्टअप, डिजिटल इंडिया और कई कैंपेन वो लेकर के आए हैं। एक और इंपॉर्टेंट बात किया अपने संकल्प में, संकल्प पत्र में, उन्होंने बीस लाख कर दिया मुद्रा लोन की सीमा को बढ़ा करके। पहले दस लाख तक था, अब बीस लाख कर दिया। अब बीस लाख लोन की जैसे ही सीमा बढ़ी है, उससे आपको छोटे-छोटे स्टार्टअप को जरूर लाभ होगा। लाभ हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ये अभी इसके बारे में मैं कुछ नहीं कहूँगा, लेकिन चूँकि चार जून को जिनको लाभ होना है उसके लिए उन्होंने एक Masterstroke और खेल दिया है। तो मुद्रा लोन की सीमा बढ़ाकर के बीस लाख करना और सत्तर वर्ष की आयु के लिए इंश्योरेंस लेकर के आना, ये दोनों बेहद महत्वपूर्ण Masterstroke हैं। बाकी और भी संकल्प पत्र में बहुत सारे योजना का जिक्र है, बहुत सारे संकल्प का जिक्र है कि अगर भारतीय जनता पार्टी तीसरी दफा सरकार में चुन करके आती है तो ये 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 काम करेगी। लेकिन ये दो महत्वपूर्ण काम जो है वो एक प्रकार से युवा जो एंटरप्रेन्योर है, जो उद्यमी है, जो अपना उद्यम लगाना चाहते हैं, बढ़ाना चाहते हैं, रोजगार की तलाश में हैं, उनके लिए 20 लाख की आर्थिक मदद एक रीजनेबल मदद होती है। 10 लाख की मदद उस तरह से काम नहीं कर रही थी। तो ये जो प्रधानमंत्री या उनकी पार्टी का सोच है कि 20 लाख हम उसकी सीमा को कर देंगे, मुझे लगता है कि इस ब्रैकेट में बहुत सारे युवा अपना भविष्य तलाश सकते हैं। तलाश पाएंगे कि नहीं पाएंगे, अभी तक का इतिहास क्या रहा है ये हमने देखा है। बहुत ज़्यादा लाभ मुद्रा लोन से लोगों को नहीं हुआ, बहुत सारे एनपीए हो गए उसमें, लेकिन फिर भी लोगों को कुछ न कुछ आस तो बंधती है। अगर कोई राजनीतिक पार्टी चुनाव के दौरान इस तरह के वायदे करती है तो निश्चित रूप से राजनीतिक पार्टी को उसका लाभ मिलता है। इसलिए 4 जून को ध्यान में रखते हुए bjp का जो संकल्प पत्र है, ये दोनों मुद्दे bjp को निश्चित रूप से लाभकारी परिणाम दे सकते हैं। अब ये कितना ये परिणाम भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में आता है, ये तो आने वाला दिन बताएगा, लेकिन तत्काल ये दोनों मुद्दे भारतीय जनता पार्टी के संकल्प पत्र में आने के बाद Masterstroke जरूर कहा जाएगा। धन्यवाद।